Hey everyone, welcome back to your favourite channel Adda247 NEET. मैं हूं शिप्रा तिवारी, बहुत बहुत स्वागत है। सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की ज़बानी बेटा। और आज हम पढ़ने वाले हैं the taxonomic categories के बारे में। लास्ट क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग वर्ल्ड, और उसमें मैंने आपको समझाया था कि क्या होते हैं टेक्सॉन और क्या होता है कैटेगरी में डिफरेंस, जिसमें मैंने आपको बताया था कि ये सब क्या है बच्चों मेरे, these all are categories. जब आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि कौन सा किंगडम, जब आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि कौन सा फाइलम, तो आप इनको कहते हैं बच्चों जी कैटेगरी। I hope आपको लास्ट क्लास याद होगी। आप इनको कहते हैं कैटेगरीज। पर जब आप इनको कोई क्या दे दे प्रॉपर नेम, जब आप इन ये they all are categories, they all are categories, done. But if you give the if proper name, अगर आप इनको कोई प्रॉपर नाम दे दें, ठीक है, प्रॉपर रैंक दे दें, ठीक है, प्रॉपर रैंक दे दें, प्रॉपर पोजीशन दे दें, क्या दे दें बेटा जी, प्रॉपर पोजीशन दे दें, तो अब इसको हम कैटेगरी नहीं कहेंगे बेटा जी, लल्ला जी, नन्हो जी, मुन्नो जी, अब इसको हम कैटेगरी नहीं कहेंगे। अब हम इसे कहते हैं टेक्सो, या टेक्सा मतलब प्लूरल, या taxon. And the study of taxons are called as taxonomy. जब आप इसी टेक्सॉन के सिस्टमैटिक स्टडी करते हैं कि kingdom, phylum, class, order, family, genus, तो इसे हम कहते हैं टेक्सोनॉमी। फाइलोजेनेटिक एनालिसिस का इस्तेमाल करके स्टडी करने लगे, then this is called as systematics. Clear है, समझ में आई बात? अब ये याद रखना कि each taxon is a different, it is, देखो ध्यान से, ये कोई नाम नहीं है कि किंगडम एनिमल, तो यहाँ पर कोई नाम नहीं रख दिया कि नाम कराना चल रहा था तो नाम रख दिया, नहीं। These are each taxon is a biological entity, ये आपकी एनसीईआरटी कहती है each taxon is a biological entity. मेरे प्यारे बच्चों, ईच टेक्सॉन क्या है? Each taxon is biological entity, biological entities. इसका मतलब समझे कि हर जो आपकी टेक्सॉन है, हर जो एक ग्रुप है उस वो एक बायोलॉजिकल एंटिटी है, मतलब ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स का ग्रुप है। यूं ही नाम रखने के लिए नहीं नाम रख दिया कि चलो किंगडम रख देते हैं, फाइलम रख देते हैं, नहीं। एनिमल किंगडम, क्लास इंसेक्टा, अगर आप ऐसा रख रहे हैं तो ये एक बायोलॉजिकल एंटिटी है, इसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म को रखा जाता है। In the we place the living organism in taxon, we place the living organism, living organism कैसे रखना है लिविंग ऑर्गेनिज्म को? In the hierarchical manner.
In hierarchical manner. Hierarchical manner के आधार पर आपको ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करना है। डन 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 बच्चों, मतलब अगर आपको ध्यान समझिए, मान लीजिए कि अगर आपको मान लो ये कोई है मिक्कू, मिक्कू नाम का कोई इंसेक्ट आपको मिला, इसी को अपन प्लेस करते हैं, ठीक है। अब ये मिक्कू, मिक्कू तो मैंने रख दिया है, पर क्या लिविंग वर्ल्ड में इसको मिक्कू के जैसे जाना जाएगा? नहीं, उसके लिए अपन नेमिंग पढ़ेंगे। मान लो मिक्कू अपन को मिला, ठीक है, मिक्कू, मिक्कू को हमको ये समझ में आ गया कि ये पक्का ये मिक्कू नाम का कोई इंसेक्ट है, ठीक है। मान लो ये मिक्कू नाम का कोई इंसेक्ट जो हमें मिला है। अब हम कहाँ जाएं, तो भाई मिक्कू क्या है, ऑब्वियसली एक एनिमल है, तो इसको आप रखिए। देखिए कैसे बनाते हैं हम लोग इसको। मिक्कू नाम के एक ऑर्गेनिज्म आपको मिला, हमें ये समझ में आ रहा है कि ये एनिमल है, तो सबसे पहले आप इसको कहाँ रखोगे प्यारे बच्चों, आप इसको रखोगे एनिमल किंगडम में। आप इसको कहाँ रखोगे, किंगडम एनिमेलिया में। कहाँ रखोगे बच्चों, किंगडम एनिमेलिया में। क्लियर? तो ये एक टेक्सॉन हो गया, वन टेक्सॉन is this. Her taxon की अपनी एक रैंक है। फर्स्ट टेक्सॉन ये हुआ, ठीक है, सबसे बड़ी रैंक है, बिगेस्ट रैंक, सबसे बड़ी रैंक ये है, सबसे ज्यादा ऑर्गेनिज्म इसमें आएंगे। क्लियर है? फिर उसके बाद आप इसको रखेंगे, क्योंकि ये क्या है, एक फाइलम है, तो भाई इसका एक छोटा ग्रुप किंगडम का क्या हो गया, फाइलम। फाइलम कौन सा है भाई, फाइलम है ऑर्थ्रोपोडा, ऑर्थ्रोपोडा फाइलम है ऑर्थ्रोपोडा। तो ये हो गया T2, taxon 2, ठीक है, ये किंगडम से थोड़ा छोटा हुआ, ठीक है। चलो मिक्कू को यहाँ रखा गया। फिर हमने बात की कि ये क्योंकि एक मान लो इंसेक्ट है, तो इसका एक छोटा ग्रुप बनाइए, ये हो गया इंसेक्ट, ये क्या हो गया, इंसेक्ट, ठीक है। तो इसकी क्लास हो गई बच्चों जी क्या, इंसेक्टा। समझ में आ गई बात? अब मान लो ध्यान से समझना, अब क्लास, ऑर्डर, फैमिली ये सब आएगा इसका, ठीक है। पर अब मान लो डायरेक्टली अपन किस में आ जाते हैं, अपन आ जाते हैं कि भाई इसकी फैमिली क्या होगी, फैमिली और छोटी होगी, फैमिली हो गई इसकी मस्किडी। मस्किडी मान लो कि ये हाउस फ्लाई है, suppose that Mikku is a house fly, तो इसकी फैमिली क्या हो गई भाई साहब, ये हो गई आपकी मस्किडी, ठीक है, मस्किडी, ठीक है। उसके बाद भी पढ़ेंगे इसके बाद, उसके बाद लास्ट में मिक्कू को एक मिला जीनस, क्या मिला, जीनस, ठीक है, जो कि है मस्का, ठीक है, मस्का। और लास्ट में मिक्कू को यहाँ पर प्लेस किया गया, and the Mikku known as Musca domestica, Musca domestica. अभी मैं आपको सब समझाती हूँ ये हो क्या रहा है। देखो, जब भी हम किसी भी ऑर्गेनिज्म को प्लेस करते हैं तो हमेशा हायरार्की में ही प्लेस किया जाता है। सबसे पहले उसको सबसे बिगेस्ट ग्रुप में रखा जाएगा जो कि है किंगडम। ये है सबसे बड़ा टेक्सॉन किंगडम। अब ये टेक्सॉन नहीं, अभी ये कैटेगरी है, पर अगर मैंने बोला एनिमल किंगडम, ठीक है, एनिमल किंगडम, ठीक है, तो एनिमल किंगडम में मिक्कू को रखा गया, उससे हायरार्की ये हो गई टेक्सॉन नंबर 1। फिर अपन रखेंगे इसको टेक्सॉन नंबर 2 जो कि है किंगडम के बाद फाइलम।
फाइलम के बाद हम कौन सा फाइलम यूज कर रहे हैं? ऑर्थ्रोपोडा। ध्यान समझते जाना बच्चों तो सब समझ में आएगा। फाइलम कौन सा है मेरे राजा बेटा? Phylum is the arthropoda, ठीक है। किंगडम, फाइलम, फिर क्या आएगा बच्चों? क्लास। क्लास, क्लास में क्या आएगा बच्चों? T3। तो ये क्या आ गया है? क्लास कौन सी हो गई? क्लास तो देख लेंगे अपन क्या है, क्लास ऑर्डर, ठीक है, क्लास ऑर्डर फैमिली, ठीक है। क्लास क्या है आपकी? इंसेक्टा, ठीक है, इंसेक्टा। फिर उसके बाद फैमिली कौन सी आ गई? मस्किडी, मस्किडी। उसके बाद जीनस कौन सा आ गया? जीनस आ गया मस्का, मस्का, मस्का लगाता है ये। एंड स्पीशीज क्या आ गई? डोमेस्टिका। क्लियर। अब देखो, जब हमें किसी भी अननोन इंसेक्ट को कहीं किसी कैटेगरी में प्लेस करना है, listen to me very carefully मेरे प्यारे बच्चों, मान लो किसी इंसेक्ट को हमें किसी कैटेगरी में प्लेस करना है तो सबसे पहले उसे प्लेस करेंगे हम लोग T1 category में। T1 मतलब सबसे बड़ी कैटेगरी, फिर T2 में, फिर T3 में, फिर T4 में, फिर T5 में, फिर T6 में, फिर T7 में। कितनी आपको कैटेगरीज दिखाई दे रही हैं? 7। 7 में तो आपको प्लेस करना ही करना है और हायरार्की में करना है। समझ में आ रही बात? आपको क्या करना है हायरार्की में कि पहले किंगडम आएगा, फिर फाइलम आएगा, फिर क्लास, फिर ऑर्डर, फिर फैमिली, फिर जीनस, फिर स्पीशीज, ठीक है। अब आप चाहें तो इसके लिए सब स्पीशीज भी बीच में घुसा दो, चाहे तो सब ऑर्डर बीच में घुसा दो, चाहे सब फैमिली घुसा दो, आपकी इच्छा है। पर ये 7 कैटेगरीज तो मस्ट हैं बेटा। इन 7 कैटेगरीज में आपको अपने ऑर्गेनिज्म को प्लेस करना पड़ेगा from higher to lower rank, और इसीलिए 7 कैटेगरीज को हम कहते हैं ऑब्लिगेट कैटेगरीज। इन्हें हम क्या कहते हैं बच्चों? इन्हें हम कहते हैं obligate categories. Can I explain it very good? और आपको ये बात समझ में आई? मान लो कोई अननोन इंसेक्ट हमको मिला, हम जानते हैं कि ये इंसेक्ट जैसा दिख रहा है, तो हम क्या करें? सबसे पहले उसको सबसे बड़े ग्रुप में प्लेस करें, और उस बड़े ग्रुप का नाम है, ग्रुप जब तक बोल रहे हो मतलब कैटेगरी, जब तक आपने उसको कोई नाम नहीं दिया, कोई रैंक नहीं दी, कोई पोजीशन नहीं दिया, जब तक आपने कुछ नहीं दिया है तब तक आप उसको बोलो कैटेगरी है। पर जैसे ही आपने उसको कोई नाम दे दिया, जैसे कि मैंने उसको नाम दे दिया एनिमल किंगडम, तो जैसे ही बेटा जी मैंने उसका नाम दे दिया ना एनिमल किंगडम, सबसे बड़ी रैंक हो गई, सबसे बड़ा पोजीशन हो गया, सबसे बड़ा नाम हो गया, तो अब वो टेक्सॉन कहलाने लगा। उससे छोटा टेक्सॉन कौन सा है? फाइलम। फिर उससे छोटा कौन सा phylum? Phylum is a category, पर टेक्सॉन कौन है? आर्थ्रोपोडा फाइलम, नाम रख दिया आपने। फिर क्लास। तो आपको टोटल 7 कैटेगरीज में अपने ऑर्गेनिजम्स को प्लेस करना है और इन 7 कैटेगरीज को हम कहते हैं ऑब्लिगेट कैटेगरी। अगर आपने कोई अननोन ऑर्गेनिज्म ढूंढा है तो उसे इन 7 कैटेगरी में प्लेस करना ही पड़ेगा आपको, from the kingdom to the species, from higher to the lower. जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे की ओर, now listen to me very carefully मेरे प्यारे बच्चों, जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे की ओर आएंगे, किंगडम से स्पीशीज की ओर आएंगे, सिमिलैरिटी क्या होगी बच्चों? सिमिलैरिटी इंक्रीज होगी। जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे की ओर आएंगे, किंगडम से स्पीशीज की ओर आएंगे, सिमिलैरिटी क्या होगी? सिमिलैरिटी इंक्रीज होगी। क्लियर? और जैसे जैसे आप नीचे से ऊपर जाएंगे वैसे वैसे सिमिलैरिटी घटती जाएगी। ये मैं आपको लास्ट क्लास में भी बताया था मैंने। फिर से एवरीबॉडी, कोई नया ऑर्गेनिज्म मिला है उसको सबसे पहले आपको हायर रैंक में रखना है, फिर लोअर रैंक की ओर बढ़ेंगे। आपको 7 ऑब्लिगेट कैटेगरीज, बीच में आप कुछ भी घुसाते जाइए, पर ये 7 obligate kingdom, phylum, class, order, family, genus, species and species तक तो रहेंगी रहेंगी, बाद में आप सब स्पीशीज ला लो, जो करना आपको करो, पर ये 7 ऑब्लिगेट कैटेगरीज में आपके ऑर्गेनिज्म का प्लेसमेंट होगा और हमेशा बड़े ग्रुप से छोटे ग्रुप की ओर ही प्लेसमेंट होगा। This is called as taxonomic categories, this is called as taxonomic categories. Each categories has their rank, each category has their name, each category has their position. So that in the taxonomy each category is a biological entity. इसमें living organism रखे जाते हैं, ये कोई नाम नहीं है जिसमें कोई वस्तुएं रखी जाएं, ये एक ऐसा कैटेगरी है जिसके अंदर लिविंग ऑर्गेनिज्म रखे जाते हैं मेरे प्यारे बच्चों। क्लियर है? चलो बढ़ गए, आ जाओ आ जाओ। क्लियर? ओके, तो ये है आपके, देखो यहाँ पे नीचे मैंने यही चीज आपको बताई थी, Taxonomic Categories क्या होती हैं। These are the groups, these are the categories which has some rank, name and the position. Position मतलब किंगडम की सबसे बड़ी पोजीशन, स्पीशीज की सबसे छोटी पोजीशन होती है। ठीक है, अब देखो ये डायग्राम में किंगडम, फाइलम, ये कौन सी कैटेगरीज होती हैं, these are the obligate categories. अगर कोई ऑर्गेनिज्म आपको ढूंढा, आपने ढूंढा, आपको मिला, तो इन 7 कैटेगरीज में तो आपको रखना ही रखना है। बीच में आप सब फाइलम, सब ऑर्डर, सब क्लास, जो मन करे घुसा लो, पर साथ में तो ऑर्गेनिज्म की प्लेसिंग होगी in the hierarchical manner. Hierarchy मतलब पहले किंगडम में, then phylum में, then class में, then order में, then family में, then genus में, then species में। बीच में कहीं से उठाकर नहीं नहीं हम किंगडम में नहीं, हम पहले फाइलम में रखेंगे, ऐसा नहीं होता बेटा। Clear? This is called as taxonomy and each category is called as category. If you named any category, this is taxonomy category. Let me drink some water. अब ये ध्यान से देखो, ये चीज मैंने बताया आपको। हाँ बच्चों, फिर चलिए, इतना चिल्ला चिल्ला के दिमाग की दही हो जाती है। अभी ऑलरेडी मैंने 4 घंटे का एक लेक्चर बनाया है, वन शॉट रिवीजन, पर मैं फिर लगी हुई हूँ तुम्हें पढ़ाने के लिए। आ जाओ, देखो जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे की ओर आते जाएंगे मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान से देखो, जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे की ओर आते जाएंगे सिमिलैरिटी इंक्रीज होती जाएगी। यही तो मैं आपको बता रही थी, जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आते जाएंगे वैसे वैसे सिमिलैरिटी इंक्रीज होती जाएगी, जैसे जैसे आप नीचे से ऊपर जाते जाएंगे वैसे वैसे सिमिलैरिटी डिक्रीज होती जाएगी। मैम ये क्या है, आओ समझाती हूँ मैं, ठीक है। आ जाओ आ जाओ बच्चों, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। The process of classification of living organism is not a single step process. ये लाइन मेरे बच्चों, ये लाइन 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 याद करिएगा, एनसीईआरटी की लाइन है। किसी भी ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई कर देना, it is not a single step process. आप नहीं सोच रहे कि चलो किंगडम में रख दो सारा काम हो जाएगा, no, it is not a single step process. First you have to place your organism into the particular kingdom, then phylum, then class, then order, this type का। It is not a single step process, ये एक मल्टीपल स्टेप प्रोसेस है जिसमें ऑर्गेनिज्म को स्टेप बाय स्टेप क्लासीफाई करना पड़ता है in the hierarchy of step which each step is known as category. हर एक स्टेप को हम कैटेगरी कह देते हैं, जैसे किंगडम में कैटेगरी है, फाइलम में कैटेगरी है, क्लास एक कैटेगरी है, ठीक है। Since the category is a part of all the taxonomy arrangement, जब आप कोई अरेंजमेंट करते हैं बच्चों तो आप क्या कर रहे हो, पहले किंगडम रखते हो, फिर फाइलम, फिर क्लास। तो हर एक कैटेगरी टेक्सोनॉमिक स्टडी का, टेक्सोनॉमिक अरेंजमेंट का एक पार्ट होती है। जैसे किंगडम भी एक पार्ट है, फाइलम भी एक पार्ट है। It means to say that कि अगर मान लो मुझे कोई ऑर्गेनिज्म रखना है तो मैं कैटेगरी में रखूंगी, पहले किंगडम में, then phylum में, then class में। तो हर एक कैटेगरी आपके टेक्सोनॉमी का पार्ट है ना, किंगडम एक पार्ट है तो आप उसमें ऑर्गेनिज्म रखते हो, नहीं होता पार्ट तो क्यों रखते। सो यहाँ पे लिखा है कि each category is the part of the taxonomic arrangement. If one of the category 7 में से एक भी हट गई तो आपका अरेंजमेंट पूरा नहीं होगा, ठीक है, जो आपने व्यवस्था की है वो ठीक नहीं होगी। और ये याद रखना कि जितनी भी अभी कैटेगरी बोल रहे हैं, टेक्सोनॉमी ले बोल रहे हैं, ठीक है, और हर एक कैटेगरी जो होती है इसे हम कहते हैं टेक्सोनॉमिक हायरार्की, ठीक है। और हर एक कैटेगरी को हम कहते हैं यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन। किंगडम एक यूनिट है, फाइलम एक यूनिट है, एक भी यूनिट मिस हो जाएगी तो ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन सही नहीं होगा। And it also represent a rank, ठीक है, हर सबकी एक रैंक है, किंगडम सबसे बड़ी रैंक, स्पीशीज सबसे छोटी रैंक, तो हर किसी की अपनी एक रैंक है हर कैटेगरी की। क्या क्या समझा? Each category is the part of taxonomic arrangement. Each category is placed into the hierarchical manner. Each category represents the part of the classification. Each category is a unit of classification. ठीक है, डन। आ जाओ आगे बात करते हैं।
अब आते हैं, अगर आप ग्रुपिंग ऑफ ऑर्गेनिज्म कर रहे हैं और कोई कैरेक्टर के आधार पे क्लासिफिकेशन कर रहे हैं या आपने कैटेगरी का नाम दे दिया, then this is called as taxon, plural को टेक्सा कहते हैं, ठीक है। जैसे इंसेक्ट, मान लो कि हमने क्लास इंसेक्टा बनाया, अब कोई भी ऑर्गेनिज्म अगर आपको मिलता है जिसके पास जॉइंटेड लेग्स हों तो बेटा वो क्लास इंसेक्टा में चला जाएगा। तो जिसके पास भी आपको जॉइंटेड लेग्स दिखाई देते हैं, विंग्स दिखाई देते हैं, तो वो क्लास इंसेक्टा में प्लेस कर दिया जाएगा। तो class is a category but Insecta is a taxon, ठीक है, ये अपन लोगों ने पढ़ रखा है। Insect can be uniquely recognise and classified. अब अगर हम क्लास, जैसे मान लो ये दिख रहा है, इसमें जॉइंटेड लेग्स दिख रहे हैं, ये हमको समझ में आ रहा है, जब ये उड़ेगा तो इसमें विंग्स भी दिखाई देंगे, हम तुरंत ये समझ जाएंगे कि भैया जी इसको क्लास इंसेक्टा में आप प्लेस कर दीजिए। कैसे जाना? क्योंकि क्लास इंसेक्टा के अंदर वो सारे ऑर्गेनिजम्स आते हैं जिनके पास जॉइंटेड लेग्स और विंग्स होते हैं। तो हमने एक ऐसा टेक्सॉन बना दिया। What is taxon? It is a category जिसका आपने नाम रख दिया on the basis of character, ठीक है भैया। वो वाले जो कैटेगरी जिसका नाम इंसेक्टा, उसके अंदर विंग्स और जॉइंटेड लेग्स वाले इंसेक्ट रहेंगे। तो जो भी हमको नया ऑर्गेनिज्म मिलता है बिना सोचे समझे हम वहां रख देते हैं, ठीक है। टेक्सॉन ये मैंने आपको बता दिया। The term taxon introduced first time by the ICBN in 1956। Each taxon represent a group of organisms which share some unique feature among the members of their group or category which are distinct from the organism kept on the various ranks or taxon. भाई ये लाइन ये कहना चाहती है कि हम किसी भी ग्रुप में हमेशा वो ऑर्गेनिज्म रखते हैं जो सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स वाले हों और हमेशा दूसरों से डिफरेंट हो। सीधी बात है भाई, इंसेक्टा के अंदर इंसेक्ट रखेंगे, अब वो मैच नहीं होंगे हाथी घोड़ा से, ठीक है। Now what is the obligated categories? जितनी 7 कैटेगरीज मैंने आपको बताई, कौन कौन सी बच्चों? Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ठीक है। इन सातों को हम कहते हैं 1 2 3 4 5 6 7। इन 7 को हम कहते हैं ऑब्लिगेट कैटेगरीज। कोई भी अननोन स्पेसिमेन को अगर आप प्लेस करना चाहते हैं तो इन 7 में तो वो आएगा ही, बीच में आप सब कुछ भी घुसा दीजिए वो आपकी इच्छा है, पर कोई भी अननोन स्पेसिमेन जिसके बारे में आप कुछ नहीं जानते उसकी प्लेसिंग इन 7 कैटेगरीज में तो होगी ही। अगर नाम रख दिया तो क्या, टेक्सॉन, ठीक है। तो इन्हें हम कहते हैं ऑब्लिगेट कैटेगरीज। ऑब्लिगेशन है, आपको इनमें रखना ही पड़ेगा, बाकी आप बीच में सब डिवीजन सब फाइलम वो आपकी इच्छा है, पर इन सात में तो आपको रखना ही पड़ेगा, आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो डिफरेंट कैटेगरीज कौन कौन सी हैं भैया, ये मैंने आपको बताई 7, क्लियर है। फाइलम हम एनिमल वर्ड के लिए यूज करते हैं, division for the plant. 7 obligated categories are arranged in a descending sequence starting from the kingdom to species or in an ascending order from the species to kingdom. या तो आप डिसेंडिंग मतलब किंगडम टू स्पीशीज की ओर भी जा सकते हैं, ठीक है, ठीक है, या आप स्पीशीज से किंगडम की ओर भी जा सकते हैं, ठीक है, ये आप ऐसा भी कर सकते हैं। यही कई बार अभी थोड़ी देर पहले बात कर चुके हैं अपन। The number of similar characteristics of categories decreases from the lower rank. जब आप देखो सबसे बड़ा ग्रुप ये है, समझना, सबसे बड़ी कैटेगरी, बिगेस्ट कैटेगरी ये है, समझो बात को क्यों ऐसा हो रहा है। बिगेस्ट कैटेगरी बेटा जी क्या है, ये। अगर बिगेस्ट कैटेगरी ये है, बिगेस्ट कैटेगरी यही है, तो नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म ज़्यादा होंगे। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म होंगे, नंबर डिफरेंट ऑर्गेनिज्म होंगे, डिसिमिलैरिटी उतनी ज़्यादा होगी। जैसे जैसे आप नीचे आते जाते हैं आपकी स्पेसिफिसिटी इंक्रीज हो जाती है। स्पेसिफिसिटी इंक्रीज होने का मतलब क्या होता है बच्चों? स्पेसिफिसिटी इंक्रीज होने का मतलब ये होता है कि if I am searching for a मक्खी, तो मैं बड़े ग्रुप से छोटा ग्रुप करती जाऊंगी, तो मेरी स्पेसिफिक, मैं उन्हीं कैरेक्टर को सिलेक्ट करूंगी जो मक्खी के कैरेक्टर हैं, मैं सारे को एलिमिनेट करते जाऊंगी। तो जितना ज़्यादा आप इन नीचे से ऊपर से नीचे आते जाएंगे स्पेसिफिसिटी इंक्रीज होगी। जितना ज़्यादा आप नीचे से ऊपर जाते जाएंगे, स्पीशीज टू किंगडम जाएंगे, उतना स्पेसिफिसिटी डिक्रीज होगी, उतना स्पेसिफिसिटी डिक्रीज होगी। क्लियर? उतना स्पेसिफिसिटी क्या होगी बच्चों? डिक्रीज होगी। Is this clear? Decrease की स्पेलिंग देख लो। अरे कोई मुझे बचा लो भगवान, मुझे उठा लो भगवान, धरती पे बोझों को उठा लो। ठीक है, स्पेसिफिसिटी क्या होगी? ओहो देखो डिक्रीज होगी। क्लियर है, समझ में आई बात? जितना ज्यादा आप ऊपर से नीचे आते जाएंगे सिमिलैरिटी इंक्रीज होगी। ये अभी आपको मैंने डिस्कस करवाया था। भाई आप स्पेसिफिक होते जा रहे हैं ना, if you are searching for particular house fly को ढूंढ रहे हैं तो बड़े ग्रुप से आप छोटा ग्रुप करते जा रहे हैं, आप उन कैरेक्टर को सिलेक्ट कर रहे हैं जो सिमिलर है। तो जितना ज्यादा आप नीचे आते जाएंगे सिमिलैरिटी इंक्रीज होगी। भाई सिमिलर सिमिलर वाले को कलेक्ट कर रहे हो ना, डिसिमिलर वाले को वो करते जा रहे हो। जितना ज्यादा ऊपर से नीचे जाते जाएंगे सिमिलैरिटी, जितना ज्यादा नीचे से ऊपर आते जाएंगे सिमिलैरिटी घटेगी, सिमिलैरिटी घटेगी। ठीक है, नीचे एरो का मतलब घटेगी। क्लियर? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट is, देखो सेम चीज यहाँ पे लिखी हुई है। ठीक, आइए, taxa are arranged in a definite from higher to lower categories. ठीक है, स्पीशीज सबसे लोएस्ट कैटेगरी होती है। ठीक है, this would help, ऐसा क्यों कर रहे हैं? Categories, to categorize an individual we should have all the basic knowledge of its characteristics. जब भी हम किसी ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई कर रहे हैं तो उन 7 कैटेगरीज जिसमें आप ऑर्गेनिज्म को प्लेस करना चाह रहे हैं उसकी पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए, ताकि आप this would help to help use in identify similarities and dissimilarities. इसके आधार पर आप ये आइडेंटिफाई कर पाएंगे सिमिलैरिटीज एंड डिसिमिलैरिटी कितनी है। भाई सिमिलैरिटी वाला ज़्यादा आप भाई हमारा ये जो ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स हम देख रहे हैं ये तो इस ग्रुप से मैच करते हैं, सिमिलैरिटी के आधार पे हमने उसको वहां पर प्लेस कर दिया। ओ यहाँ पे मत प्लेस करना क्योंकि हमने वहां पर ये देखा कि हमारा जो कैरेक्टर है वो उससे सिमिलर ज़्यादा नहीं, डिसिमिलैरिटी के आधार पर हमने उसको एलिमिनेट कर दिया। तो जब भी हम किसी ऑर्गेनिज्म को किसी पर्टिकुलर कैटेगरी में प्लेस करते हैं तो हम जो प्लेसिंग कर रहे हैं वो सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी के आधार पे होती है। ठीक है, समझ में आई बात? अगले, ठीक है, आगे बात करते हैं। Specificity decreases when we go from the species to kingdom. Specificity घटती है क्योंकि ग्रुप बड़ा होता जा रहा है स्पीशीज टू किंगडम। ठीक है, the higher the category lesser will be the number of similar characteristics. ये मैंने आपको बताया, जितनी बड़ी कैटेगरी होगी सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स उतने कम होंगे। So when we go from kingdom to species the number of similar characteristics of organism increase. जब हम किंगडम से नीचे स्पीशीज की ओर आते हैं सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स ये बढ़ते जाते हैं। Look at this, look at this, kingdom में कितने सारे मेंबर्स हैं यार। लुक एट this, kingdom में कितने सारे, मान लो कि हमें कुत्ता ढूंढना है तो किंगडम में कितने सारे मेंबर हैं। जैसे जैसे आप नीचे आते गए आपकी क्या होती गई, स्पेसिफिसिटी इंक्रीज होती गई, सिमिलैरिटी इंक्रीज होती गई और लास्ट में आपने कुत्ते को ढूंढ लिया। तो ग्रुप क्या होता जा रहा है, छोटा होता जा रहा है। जितना ज़्यादा ग्रुप छोटा होता जाएगा उतना ज़्यादा सिमिलैरिटी या स्पेसिफिसिटी बढ़ती जाएगी। ठीक है, kingdom Animalia, Chordata, Mammalia, Carnivora, Canidae, Canis and Familiaris. ठीक है, चलो आ जाओ नाउ। अब टेक्सोनॉमिक में sub phylum, sub division, sub category सब किया है। ठीक है, आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं, पर 7 तो आपको रखने ही रखने हैं। अब बेटा जी हम लोग बात करते हैं, ठीक है, अब हम we are talking about each category in the detailed manner. चलिए आइए समझते हैं, देखना ध्यान से। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में कंसेप्ट ऑफ स्पीशीज के बारे में। आओ समझते हैं क्या होता है कंसेप्ट ऑफ स्पीशीज क्या है, ये समझते हैं। दो कंसेप्ट ऑफ स्पीशीज है। पहला है स्टैटिक कंसेप्ट जिसे लीनियस ने दिया था। ये रिजेक्टेड कंसेप्ट है और आपके सिलेबस में है नहीं, पर मैंने समझा सोचा थोड़ा बता देती हूँ। रिजेक्टेड है, इनके हिसाब से स्पीशीज में आज तक कभी कोई बदलाव हुआ ही नहीं है। और तेरी तो ई का बोल रहे हो, इसे लीनियस ने दिया था, लीनियस ने दिया था और इनके अकॉर्डिंग आज तक स्पीशीज में कभी कोई बदलाव ही नहीं हुआ। रे मेरे लल्ला, ऐसा पॉसिबल है क्या? तुम बताओ, ऐसा पॉसिबल है क्या? तो इनके हिसाब से स्पीशीज फिक्स थी, इम्यूटेबल एंटिटीज है, मतलब नो म्यूटेशन नो चेंज, कभी इनके में कोई चेंज हुआ ही नहीं है। ठीक है, और ये हमेशा ऐसी की ऐसी है, इनका शेप भी वैसी है, साइज भी वैसी है, कुछ नहीं चेंज हुआ, पर ये सब गड़बड़ है। उसके बाद आया बायोलॉजिकल स्पीशीज कंसेप्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा नीट के लिए, very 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 important cheese for the NEET, बहुत चीज़ फॉर the NEET. लो मेरी आजकल तो जिंगल ऐसी भयंकर चलने लगी है। बायोलॉजिकल स्पीशीज कंसेप्ट क्या होता है ये समझो। Biological species concept, biological species concept में जब आप किंगडम से स्पीशीज की ओर जा रहे थे तो अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे स्मॉलेस्ट कैटेगरी कौन सी है तो कौन सी बोलोगे? स्पीशीज। स्पीशीज सबसे स्मॉलेस्ट कैटेगरी होती है एंड किंगडम सबसे बड़ी कैटेगरी होती है। स्पीशीज में सबसे ज्यादा सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और किंगडम में सबसे ज्यादा डिसिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं।
अल्टीमेट यूनिट ऑफ टेक्सोनॉमी होती है species. Species is the ultimate unit of classification, ये कहा था जॉन रे ने, ठीक है। It is the species is the ultimate unit of the taxonomy, ये जॉन रे ने कहा था। 1942 में देखो अर्नेस्ट मेयर को ना, ये हम कहते हैं अर्नेस्ट मेयर को 20th century का डार्विन। 18th century पे डार्विन जो थे वो काम कर रहे थे ओरिजिन ऑफ स्पीशीज नाम की अपनी एक किताब पे। बहुत सारे उन्होंने प्लांट्स पे काम किया है और इसीलिए अर्नेस्ट मेयर को वही सेम टू सेम उसी टाइप का काम अर्नेस्ट मेयर ने किया। बहुत इनलाइटन था उनका काम 20th century में, इसलिए अर्नेस्ट मेयर को हम 20th century का डार्विन भी कहते हैं। Ernst Mayr give the most accepted definition of the species called as biological species concept. क्या है, ध्यान से समझना। मैं तुमको डेफिनेशन से पहले ये बता देती हूँ। दो similar species, listen to me very carefully मेरे प्यारे बच्चे। तो देखो सीधी बात है, स्पीशीज के बारे में तुम्हें समझाती हूँ। दो सिमिलर स्पीशीज होंगे ना तो बच्चे पैदा होंगे, they are capable to free interbreeding, ठीक है। और ये बात सही भी है यार, दो डिफरेंट स्पीशीज के बीच में बच्चे पैदा करोगे भी ना तो हमेशा काम गड़बड़ ही होगा। अब गधे और घोड़े का बच्चा देख लो, खच्चर है ना, खच्चर है ना ये। अब म्यूल बच्चे खुद ही नहीं पैदा कर सकते, खच्चर लोग कहते हैं तेरा दिमाग खच्चर हो गया है क्या, तो खच्चर किसी काम के नहीं होते, वो बस उनको जो है उनके ऊपर लोग लद के इधर से उधर चढ़ते हैं, बाकी जो है तो पहाड़ों पे चढ़वाने का काम करते हैं, बाकी उनका कोई काम नहीं है क्योंकि बच्चे नहीं पैदा कर सकते। तो आप अगर प्रकृति से हट के काम करोगे तो आप बच्चे तो पैदा कर लोगे, पर वो बच्चे बेटा जी होंगे किसी काम के नहीं, ये बात आपको याद रखनी है। तो बायोलॉजिकल स्पीशीज कंसेप्ट हमें ये बताता है कि जो दो सिमिलर स्पीशीज होती हैं वही आपस में इंटरब्रीड कर सकती हैं, नहीं तो नहीं कर सकती, और करेंगे तो काम गड़बड़ ही होगा। तो group of organism capable of breeding freely in between themselves under the natural condition. तो ये जो कंसेप्ट है it is based on the reproductive isolation. ये नीट का सवाल है कि बायोलॉजिकल स्पीशीज कंसेप्ट किस पर बेस्ड है, तो it is based on the reproductive isolation. Is this clear to you guys? Reproductive isolation के आधार पर ये क्लासिफिकेशन मतलब ये स्पीशीज कंसेप्ट दिया गया है। दो डिसिमिलर स्पीशीज कभी भी आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकती हैं। चलिए अब हम एक एक करके एक एक चीज के बारे में बात करते हैं, from the species to the kingdom. चलो, स्पीशीज क्या होती है? स्पीशीज एक ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन है जो एक दूसरे के जैसा दिखाई देता है बॉडी साइज और शेप में, ठीक है। ये रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर भी सेम होते हैं, इसीलिए इंटरब्रीड करके अच्छे सेम टाइप के बच्चे पैदा कर सकते हैं। स्पीशीज जो होते हैं वो क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज से कैसे पहचाने जाते हैं कि भाई एक स्पीशीज, ये देखो डिसिमिलर स्पीशीज है, कैसे पता पहचानी जा रही है? इनके पंखों में अंतर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो एक क्लोजली देखो स्पीशीज, डिफरेंट स्पीशीज तो समझ में आ रही है क्योंकि दिख नहीं रही है सेम, पर क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज को भी आप अलग कर सकते हैं on the basis of their morphological differences. इन दोनों को देखो, हैं तो दोनों बटरफ्लाई, पर मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंसेस जो दिख रहे हैं उनके आधार पर आप इनको अलग कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, Solanum tuberosum, Canis familis, Panthera leo, ठीक है। ये तीन नाम आपको दिखा रही हूँ। ये शेर का नाम है, ये कुत्ते का नाम है और ये आलू का नाम है, ठीक है। शेर ये है कुत्ते का नाम, ठीक है, और ये है आपके आलू का नाम। आलू के चालू बेटा कहाँ गए थे, ठीक है, आलू, कुत्ता और शेर, ठीक है, कितना बुरा कुत्ता लिखा यार, ठीक है। ये किसके किसके हैं, तीन नाम है, ट्यूबरोसम, फैमिलिस एंड लियो। ये क्या होते हैं ध्यान से समझना। अब आ जाओ, पहले तुमको लिखना सिखा देती हूँ, देखो है ना, आ जाओ इधर। अरे और एक भी जगह नहीं है क्या, चलो इधर आ जाओ। देखो जब हम किसी भी, हालांकि मैं आपको सिखाऊंगी तो टेंशन नहीं लेना, ठीक है। मान लो कि हम आलू, अभी अपन लोग नॉमेनक्लेचर पे आए नहीं है, ठीक है। जब मान लो मैं आलू का नाम लिख रही हूँ पोटैटो, ठीक है, हिंदी में क्यों लिखना है शिप्रा मैडम, चलो मान लो बेटा जी मैं पोटैटो का नाम लिख रही हूँ, ठीक है। तो पोटैटो का नाम क्या होता है, सोलेनम, सोलेनम ट्यूबेरोसम, सोलेनम ट्यूबेरोसम, ठीक है, ये नाम होता है। देखो अब ये वाला जो नाम होता है इसे हम कहते हैं जीनस, और क्लास 10th तक हम ये सोचते रहे कि इसका नाम है स्पीशीज, पर आज मैं आपको एक चीज क्लियर करती हूँ, देखना। सोलेनम जो नाम है, सोलेनम, ठीक है, ये सोलेनम जो है ये है जीनस, चलेगा। पर बेटा जब हम बात करते हैं किसकी, जब हम बात करते हैं ट्यूबरोसम की, ट्यूबेरोसम की, तो ये स्पीशीज नहीं है अब इसे हम कहते हैं स्पीशीज एपिथेट। इसे हम क्या कहते हैं, species epithet. It is called as species epithet. देखो ध्यान से, इसको पूरा कहते हैं ये आलू की स्पीशीज है, ये है आलू की स्पीशीज, समझ में आई बात? This is the आलू की species. Tuberosum is the species epithet. Species epithet को आप कभी भी अकेला नहीं लिखते, अकेला नहीं लिखा जाएगा, अकेला नहीं लिखा जाएगा, ये बात आपको पता होनी चाहिए। समझ में आ गई बात, क्या बोला मैंने? आलू, आलू का नाम है पोटैटो, इसका जीनस एपिथेट है, जीनस है ये और स्पीशीज है ये, अभी तक हम ये समझते थे। पर जब आप इसको अलग कर देंगे तो Solanum is the genus and the tuberosum is the species epithet, not species. Collectively इनको स्पीशीज कहते हैं अपन, सोलेनम ट्यूबरोसम को। कहीं भी आप पूरे एनसीईआरटी में देख लो तो आपको हमेशा ये पता चलेगा कि भाई सब में जीनस लिखा गया, जीनस को आप अकेले लिख सकते हैं, जितने भी एग्जाम्पल दिए गए हैं सब जीनस के दिए गए हैं, पर कहीं भी स्पीशीज अकेले नहीं दी गई है। कहीं भी पूरे एनसीईआरटी में 11th में 12th में कहीं भी स्पीशीज को अकेला नहीं लिखा जाता। Species epithet, species epithet has no means. समझ में आई बात? स्पीशीज एपिथेट का हैज नो मीन्स, कोई मतलब नहीं होता। It should be always It should be always written with genus. समझ में आई बात? ये याद रखना, ये क्लियर हो गया। हालांकि मैं ये आपको नॉमेनक्लेचर में बताती पर अभी बता दिया। चलो अब ये बात आप क्लियर हो गई मेरे बच्चों को। चलो तो अब देखो ध्यान से क्या बोल रही हूं मैं। देखो ऐसे ही किसी भी कोई स्पीशीज जो होती है वो सिर्फ एक ही ऑर्गेनिज्म, देखो दो डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म एक स्पीशीज के अंदर नहीं आते। अगर कैनस फैमिलियरिस is the कुत्ते की स्पीशीज है तो उसमें सिर्फ कुत्ते ही आएंगे। समझ में आई बात? जैसे सोलेनम ट्यूबरोसम, उसके अंदर आलू ही आएंगे। But Solanum is a genus, इस जीनस के अंदर ये याद रखना मल्टीपल स्पीशीज आ सकती हैं, मल्टीपल स्पीशीज आ सकती हैं। क्या समझे? एक सिंगल स्पीशीज के अंदर एक सिंगल जीनस, देखो सोलेनम ट्यूबरोसम जो है इसके अंदर सिर्फ आलू आएगा, पर अगर मैं सिर्फ सोलेनम लिखूं तो इसके अंदर और भी बहुत सारी स्पीशीज आ सकती हैं, जैसे सोलेनम मेलोंजेनम बैंगन, सोलेनम नाइग्रम मकोई काली मिर्च, सोलेनम ट्यूबरोसम आलू। ठीक है, तो सोलेनम जीनस के अंदर मल्टीपल स्पीशीज एपिथेट आ सकते हैं, पर स्पीशीज एपिथेट, स्पीशीज जब हम बोल रहे हैं स्पीशीज एपिथेट तो मतलब वो सिर्फ सिंगल इंडिविजुअल के बारे में ही बात कर रहा है। और इवन स्पीशीज एपिथेट को तो आप लिख भी नहीं सकते अकेले, उनको जीनस के साथ ही जुड़े रहना पड़ेगा। हमारा तो कोई अस्तित्व ही नहीं है, हम तो मर गए। ठीक है, तो स्पीशीज एपिथेट कभी भी अकेले नहीं लिखे जाते, उसको हमेशा जीनस के साथ ही लिखा जाता है। एक ही जीनस के अंदर मल्टीपल स्पीशीज आ सकती है, मल्टीपल स्पीशीज एपिथेट आ सकते हैं, पर एक स्पीशीज एपिथेट मतलब it's showing only one individual. Solanum tuberosum is the species of what? It is a species of aloo. Solanum melongena is the species of बैंगन। Solanum nigrum is the species of काली मिर्च। ये बात आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, तो यही आपके यहाँ पर स्लाइड्स में लिखा हुआ है जो ये समझा रहा है। ठीक है, आइए देखो ट्यूबरोसम क्या है? आलू का। फेमिलिस क्या है? ये है कुत्ते की। लियो क्या है? शेर का। ठीक है, अब आपको ये समझना है ये सब स्पीशीज एपिथेट है। देखो अकेले लिखे हैं ना, अकेले लिखे हैं स्पीशीज एपिथेट, इनका कोई मतलब नहीं है जब तक ये जीनस के साथ ना लिखे जाए। फर्स्ट वर्ड सोलेनम, कैनिस और पेंथेरा, ये जीनस किसके हैं? ये जीनस आपको मैंने बताया आलू के, कुत्ते के और आपके शेर के। ठीक है, ओके। पर सोलेनम के अंदर बहुत सारे स्पीशीज आ सकते हैं, बहुत सारी स्पीशीज एपिथेट जुड़ सकती हैं इससे। कैनिस से भी बहुत सारी स्पीशीज एपिथेट जुड़ सकती है और पेंथेरा से भी बहुत सारी स्पीशीज एपिथेट जुड़ सकती है, पेंथेरा लियो, पेंथेरा टाइग्रिस और पेंथेरा पार्डस। क्लियर? आइए, due to the similarity in one morphological feature one or more species kept in one genus. ठीक है, समझ में आई बात? जैसे सोलेनम कैपिटल में Solanum has another species specific epithet, देखो ठीक है, tuberosum like nigrum and melongena. एक ही सोलेनम जीनस के साथ आप मल्टीपल स्पीशीज एपिथेट को जोड़ रहे हैं, जैसे कि नाइग्रम और जैसे कि मेलोजेना बैंगन।
All the species represent the different organism which are kept in same genus due to the some similarities. आपको ये समझना है कि डिफरेंट टाइप के स्पीशीज एपिथेट को हमने एक ही जीनस के अंदर क्यों रखा है, क्योंकि इनके बीच में पक्का कुछ ना कुछ सिमिलैरिटी होगी। समझ में आई बात, क्लियर है? अब सिमिलैरिटी कुछ भी हो सकती है, हो सकता है मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटी हो सकता है रिप्रोडक्टिव सिमिलैरिटी हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। हो सकता है हैबिटेट हो, कलर हो, साइज हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ये अर्नेस्ट मेयर का हम पढ़ चुके हैं। आगे बात करते हैं, जीनस पे आते हैं। Now genus क्या बताया, group of species epithet, this is called as genus, ठीक है। Genus it is a group of related species, यही मैंने आपको बताया, ठीक है। सिमिलर जो स्पीशीज जिनमें कुछ सिमिलैरिटी होती है उनको एक ही जीनस में आप रख सकते हैं, जैसे पटोटो, मकोई एंड ब्रिंजल। मकोई मतलब काली मिर्च, ठीक है। अब so we can conclude they belongs to the same genus called as Solanum. We can conclude that all the related species in one genus have the common ancestry. हम ये कहते हैं कि हमने इतने सारे स्पीशीज एपिथेट को एक जीनस में क्यों रखा, क्योंकि हो सकता है कि इनका डेवलपमेंट किसी एक प्लांट से हो रहा होगा, कॉमन एंसेस्ट्री होगी इनकी। So that they have few differences, इनके में कुछ अंतर है इसलिए इनको अलग अलग स्पीशीज दिया गया, पर इनके में ज़्यादा सिमिलैरिटी है इसलिए इनको एक जीनस में रखा गया, ठीक है। अब देखो ध्यान से, जैसे कि आपके जो वो हैं एनसीईआरटी है उसमें ये एग्जाम्पल दिए हैं, मैम ने बनाए हैं टेबल, आप ध्यान से देखो इसको। देखो सोलेनम, सोलेनम को हम पॉलीटाइपिक जीनस कहते हैं। पॉलीटाइपिक क्यों जीनस कहते हैं? क्योंकि इसकी मल्टीपल स्पीशीज एपिथेट हैं, क्योंकि इसके पास मल्टीपल स्पीशीज, ध्यान से सुनना, क्योंकि इसके पास मल्टीपल स्पीशीज एपिथेट हैं इसीलिए हम इसे पॉलीटाइपिक जीनस कहते हैं, जैसे कि ट्यूबरोसम, नाइग्रम एंड मेलोजेना, ठीक है, क्लियर। जैसे कि कैनिस, कैनिस के अंदर भी बहुत सारे स्पीशीज एपिथेट आते हैं, familiaris dog, lupus wolf और यस जैकल, ये दोनों नहीं भी याद होंगे तो चलेगा। पेंथेरा के अंदर भी बहुत सारे स्पीशीज एपिथेट आते हैं, जैसे पेंथेरा लियो शेर, टाइग्रिस टाइगर्स, पार्डस लेपर्ड, क्लियर है। ये आपके एनसीईआरटी के एग्जाम्पल है, आपको याद रखना है। जैसे कि अब अपन बात करते हैं जीनस, जीनस मस्का, ठीक है। मस्का की स्पीशीज क्या हो गई? डोमेस्टिका। कॉमन नेम क्या है? House fly. These are the examples of NCERT, examples of NCERT मैंने अलग से नहीं लिखे हैं बेटा जी, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल हैं आपके। क्लियर है इतनी बात? I hope this is clear guys, ठीक है। नेक्स्ट is genus है मैंगीफेरा, आम का। स्पीशीज क्या है? Indica, mango. Homo sapiens monotypic genus, बेटा ये याद रखना कि इस जीनस की सिर्फ एक ही स्पीशीज होती है, बाकी सारी स्पीशीज एपिथेट मर चुकी हैं, खराब हो चुकी है, डेड हो चुकी है, ठीक है। सेपियंस पढ़ते हो आप, पर अब इसका सिर्फ एक ही जीवित स्पीशीज एपिथेट बचा जो कि हम लोग हैं, ठीक है। Homo is the genus, sapiens is the specific epithet humans का। ट्रिटिकम गेहूं का है, जीनस ट्रिटिकम है, एस्टिवम इसका स्पीशीज एपिथेट है और कॉमन नेम is weed. ये पूरा एग्जाम्पल आपके एनसीईआरटी के एग्जाम्पल है, मैंने अलग से कहीं नहीं लिखा है। चलो अब आ जाओ फैमिली, ठीक है, क्लियर है। स्पीशीज पढ़ लिया हमने, क्या क्या पढ़ा, एग्जाम्पल पढ़े, genus, group of species, epithet. अब अपन आते हैं family. Group of related genera which share less number of similarities as compare to the genus. ध्यान से समझना, हमने ये पढ़ा कि 3-4 डिफरेंट स्पीशीज अगर उनमें बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी हो, कुछ ही डिसिमिलैरिटी हो, तो उनको एक जीनस में रख दो। पर 2-3 डिफरेंट जीनस जिनमें कुछ सिमिलैरिटी हो, डिसिमिलैरिटी ज़्यादा हो, तो भैया उनको अब आपको फैमिली में रखना पड़ेगा। हमने रखा इसलिए है क्योंकि कुछ तो सिमिलैरिटी थी, इसलिए हमको एक ही फैमिली में डिफरेंट जीनस को रखना पड़ा। किस किस आधार पर रखा? On the basis of vegetative character. Vegetative character मतलब फ्लोरल फार्मूला कैसा है, फ्लोरल लीफ कैसी है, पेटल्स कैसे हैं, सेपल कैसे हैं, एंड्रोशियम कैसा है, गाइनोशियम कैसा है, और रिप्रोडक्टिव फीचर पे कि भैया ओवरी कैसी है, स्टाइल, स्टेमन, स्टिग्मा, इसके आधार पे। वेजिटेटिव फीचर के अंदर पेटल, सेपल अरेंजमेंट आता है, रिप्रोडक्टिव के अंदर एंड्रोशियम, गाइनोशियम, ओवरी, ये सब आते हैं, ठीक है। They grouped into the 3 different genera, जैसे कि सोलेनम, पिटूनिया और धतूरा, ये तीन अलग अलग जीनस हैं बेटा, और इनको एक ही फैमिली दी गई जिसका नाम है सोलेनेसी। कौन कौन? SPD। SPD group पढ़ते हैं ना आप, सोलेनम, पिटूनिया और धतूरा, SPD, ये याद रखिएगा बच्चों, ये आपके एनसीईआरटी से है। SPD, Solanum, petunia और धतूरा को एक ही फैमिली दी गई सोलेनेसी। और ये याद रखना कि जब भी फैमिली की बात कर रहे हैं इन the plants, तो एक सफिक्स लगाते हैं जिसका नाम है CAE, ठीक है। सफिक्स मतलब पीछे की ओर लगता है, कोई भी फैमिली आप देखो, ठीक है, सफिक्स आपको लगाना ही पड़ेगा। क्लियर है? आ जाओ। They distinguish from the, देखो ये फैमिली जो है डिस्टिंग्विश करी गई दूसरी फैमिली लिलिएसी से, जिसके अंदर एलियम और कॉल्चिसियम आते हैं, एलियम सेपा, लहसुन और प्याज। क्लियर है? चलो अब आते हैं फैमिली में। अगर मैं बात करूं किसकी, एनिमल्स के लिए फैमिली, तो देखो फेलिडी, फेलिडी किसकी फैमिली है, ध्यान समझना। Among the animal genus Felis of cat and Canis of and the genus of Panthera, lion, tiger and आपका लेपर्ड। ध्यान से सुनना, जो कैट का वो है that genus, cat का जीनस कौन सा है? कैट का जीनस is Felis and that इसका जीनस पेंथेरा, मतलब शेर का, टाइगर का और लेपर्ड का है पेंथेरा। पेंथेरा और फेलिस को हम एक ही फैमिली में रखते हैं और उस फैमिली का नाम है फेलिडी, क्योंकि इनके बीच में कुछ सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स रहे होंगे, इसलिए इनको एक ही फैमिली में इन दोनों जीनस को रखा गया। किसको किसको? पेंथेरा को और फेलिस को, ठीक है। If we observe the feature of cat and dog, cat and dog, एक है फेलिस और एक है कैनिस, पर ये क्वाइट डिस्टिंक्ट है, ये दोनों बहुत अलग है, इसलिए हम इनको एक ही फैमिली में नहीं रख सकते।
इसलिए हम ये कहते हैं, क्योंकि इसलिए कैट की अलग फैमिली है। कैट की फैमिली के अंदर कौन कौन आया बच्चों, ये भी मैंने इसका एक टेबल बनाया होगा, यस, ठीक है, इसका भी टेबल बनाया, आपको समझाती हूँ। देखो पिटूनिया, धतूरा, सोलेनम, SPD, इनको एक ही फैमिली में रखा गया, सोलेनेसी। हमेशा याद रखना है कि प्लांट के बारे में, ये प्लांट है, प्लांट में जब भी हम लोग फैमिली के बारे में बात कर रहे हैं तो सफिक्स क्या आएगा राजा बेटा, CEAE। जब हम बात कर रहे हैं जीनस प्लांट मैंगीफेरा आम, ठीक, आम करे बदनाम, ठीक है, एनाकार्डिएसी, ठीक है, एनाकार्डिएसी आ रहा है। उसके बाद ट्रिटिकम आपका वीट, वीट का क्या होगा, पोएसी, पोएसी, ठीक है। उसके बाद एनिमल्स में बात करो पेंथेरा और फेलिस, फेलिस में क्या आता है, कैट। पेंथेरा में क्या आते हैं भाई, आपको मैंने बताया शेर, टाइगर और लेपर्ड, इसकी फैमिली है फेलिडी। होमोसेपियंस फैमिली है होमिनिडी, ठीक है। और एनिमल्स की बात करेंगे तो सफिक्स क्या आता है, एनिमल्स की बात करेंगे तो सफिक्स आता है DAE, Felidae, Hominidae. Musca domestica, ठीक है, इसके फैमिली है मस्कडी। कैनिस फैमिली, कैनिस के अंदर कौन आता है, dog. Musca domestica house fly, ठीक है, इसकी फैमिली हो गई कैनिडी। क्लियर है, समझ में आ गई बात। मस्का डोमेस्टिका पूरा नहीं लिखते, Musca, Musca is the genus. Clear आ गई बात, क्लियर है, आपको एग्जाम्पल लर्न हो गए, ये याद रखिएगा। तो अगर आप फैमिली प्लांट में बात कर रहे हैं तो सोलिनेसी CEAE, ठीक है, और उसमें बात कर रहे हैं तो DAE। Clear. अब आ जाओ ऑर्डर। ऑर्डर में एनिमल के लिए कोई सफिक्स नहीं होता, पर प्लांट में आपको एल्स लगाना पड़ता है। समझ में आ गई बात, क्लियर। जैसे कि वीट का जो ऑर्डर होता है वो पोएल्स होता है, ठीक है, पोएल्स, ओके ओके। चलो, जैसे कि सोलेनेसी फैमिली के सिमिलर फैमिलीज वालों को आप अपन लोग रखते हैं पॉलीमोनियल्स में, कॉन्वॉल्वुलेसी और सोलेनेसी को अपन, सोलिनेसी को अपन सेम फैमिलीज को, मतलब जो इसमें कुछ कुछ सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, तो कॉन्वॉल्वुलेसी और सोलेनेसी जो आपकी फैमिलीज हैं इनको एक ही कॉमन ऑर्डर में रखते हैं, जिनको हम कहते हैं पॉलीमोनियल्स। अभी पढ़ रहे हैं इसके बारे में। चलो, ग्रुप ऑफ रिलेटेड फैमिलीज को हम सेम ऑर्डर में रखते हैं, जैसे कि फैमिली फॉलिडेट्स ऑफ कैट, ठीक है, it is family of Pholidae of cat. रुको बच्चों, है ना, दिया नहीं, ठीक है, फैमिली फेलिडी है ये, and family of canidae of dog, मतलब कैनेडी और फैमिली, देखो फेलिडी ये है इसकी कैट की, और कैनेडी ये है डॉग की। फेलिडी और कैनेडी इन दोनों फैमिलीज को हम एक ही ऑर्डर में रखते हैं जिसका नाम है कार्निवोरा, क्योंकि ये मांसाहारी होते हैं, ये कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट अपन बात करते हैं, जैसे कि प्लांट का भी बताती हूँ, जैसे कि ओके, जैसे कि पॉलीमोनियल्स। अब आपको इसका एग्जाम्पल मैं लिख के बताऊंगी, ये मैंने कहीं लिखा है, चलो देखते हैं क्लास, देखते देखते आ जाओ इधर आओ। अब आपको ये देखना है, देखो यहाँ पे ध्यान से देखना तो आपको क्लियर हो जाएगा। ओके लिसन टू मी, देखो Panthera leo, Panthera pardus, Panthera tigris, ठीक है। ये किसके किसके ज़ूलॉजिकल नाम है? एक शेर का है, एक पार्डस मतलब उसका है लेपर्ड का, और एक है आपका टाइगर का। ओके, इन तीनों में इनकी फैमिली है फेलिडी, पर इनके साथ आपको फेलिस को भी मिलाना पड़ेगा जो कि कैट की जीनस है। इनकी एक कॉमन फैमिली है फेलिडी। कैनिस किसकी जीनस है? ये जीनस है आपका डॉग का। अब कैनिस की जो फैमिली है वो है कैनिडी और कैट वाली फैमिली है फेलिडी, पर फेलिडी और कैनिडी का एक कॉमन ऑर्डर है कार्निवोरा, क्योंकि ये दोनों मांसाहारी हैं। क्या समझ रहे हैं आप कि जैसे जैसे आप दूर जाते जाएंगे सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स घटेंगे बेटा, और जैसे जैसे आप पास आते जाएंगे सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स बढ़ेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पर इन तीनों में बहुत ज़्यादा सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, पर जैसे ही आपने फेलिक्स इंक्लूड कर दिया, जैसे ही आपने इसमें फेलिक्स इंक्लूड कर दिया सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स घट गए। जैसे ही आप फेलिडी में कैनेडी को भी मिला दिए सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स और घट गए, and they will make the Carnivora, मांसाहारी जीवों का ग्रुप। क्लियर है? होमोसेपियंस की फैमिली है होमिनिडी और मस्का डोमेस्टिका की फैमिली है मस्किडी। क्लियर है? अब होमिनिडी का जो ऑर्डर है वो है प्राइमेटा, जो भी प्राइमेट्स होंगे वो इस ग्रुप के अंदर, इस ऑर्डर के अंदर आएंगे। और मस्कडी की जो ऑर्डर है वो है डायप्टेरा, इनके पास दो पंख होते हैं। अब प्राइमेटा और कार्निवोरा कहाँ पर जाके मिलेंगे? ये मिलेंगे आपके मेमेलिया में। मतलब कार्निवोरा भी मेमेलिया क्लास के अंदर आते हैं और प्राइमेटा भी मेमेलिया क्लास के अंदर आते हैं। तो अब तुम सोचो कितना बड़ा ग्रुप बन गया है। जितने भी प्राइमेट रहेंगे वो सब मेमेलिया के अंदर आएंगे, और जितने भी मांसाहारी जंतु होंगे, आपका शेर, चीता, आपका बाघ, आपकी बिल्ली, आपका कुत्ता, वो सब आपके मेमेलिया क्लास के अंदर आने लगे। तो जितना बड़ा ग्रुप होता जाएगा डिसिमिलैरिटी बढ़ेगी और सिमिलैरिटी घटेगी। ये बात अपने आंखों में, दिमाग में घुसा के रख लो, क्योंकि नीट में इससे सवाल आ चुका है एक से दो बार। हो सकता है कि आपकी किस्मत खराब हो और फिर से पूछा जाए। क्लियर है? और इनके लिए हम एक कॉमन फाइलम बना देते हैं जिसका नाम है कॉर्डेटा। अब तुम सोचो, एक कॉर्डेटा जिसके पास पीठ में रीढ़ की हड्डी है, जरूरी नहीं है सबके पास रीढ़ की हड्डी हो, पर पीठ में कुछ ना कुछ तो होगा उनके पास। अब कॉर्डेटा के पास सब आएगा बेटा, मेमेलिया आएंगे, ह्यूमंस आएंगे, कैट आएगा, डॉग आएगा, लेपर्ड आएगा, शेर, चीता, सब कुछ इसके अंदर आएंगे। एंड देखो अब ये मक्खी भी लास्ट में जाकर इनको ही ज्वाइन करेगी। कैसे? मक्खी डायप्टेरा का क्लास है इंसेक्टा और इसका फाइलम है ऑर्थ्रोपोडा, और फाइलम ऑर्थ्रोपोडा और फाइलम कॉर्डेटा अल्टीमेटली ये हैं क्या? एनिमल्स। अब दुनिया में तुम सोचो एक एनिमल किंगडम जिसके अंदर एक मक्खी भी है और एक इंसान भी है, तो इसका मतलब ये है कि इनके बीच में कुछ ना कुछ, भले ही एक ही कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हो, तो यही तो मैं आपको बता रही हूँ, जितना बड़ा ग्रुप होगा उतने कम कॉमन कैरेक्टर होंगे, जितना छोटा ग्रुप होगा उतने ज़्यादा कॉमन कैरेक्टर होंगे ना। ऐसे ही एक प्लांट का मैंने बताया, जैसे कि SPD, clear है, केमिस्ट्री में पढ़ते हैं आप SPDF, okay. तो धतूरा, सोलेनम एंड पिटूनिया, इनकी फैमिली है सोलेनेसी, ये भी मैंने आपको बताया कि फैमिली में कौन सा सफिक्स लगाना है। उसके बाद आपकी NCERT एक और फैमिली बोलती है कॉन्वॉल्वुलेसी। बेटा ये याद करना है, इसको रट्टा मारना है, मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ इसमें, ठीक है। फैमिली आती है कॉन्वॉल्वुलेसी, ये दोनों फैमिलीज का एक कॉमन ऑर्डर है पॉलीमोनियल्स, पॉलिनोमियल्स नहीं, मैथ्स नहीं पढ़ रहे हैं, it is Polemoniales, clear है, पॉलीमोनियल्स। वैसे ही मैंगीफेरा का फैमिली है एनाकार्डिएसी, पर सोलेनेसी, कॉन्वॉल्वुलेसी और एनाकार्डिएसी, क्लियर है। इन तीनों फैमिलीज में कुछ ना कुछ कॉमन ऑर्डर है जिसकी वजह से इनकी एक क्लास बनाई गई जिसका नाम है डाइकॉट, डाइकॉटिलिडन, जिनके बीज को तोड़ते हैं तो दो सीड लीव्स निकलती हैं, क्लियर है। ये आप देखो, ऐसे तो आप सोचो कि मैम हे भगवान घूमता रहना, ये हो क्या रहा है हमारा, जो है हम छाती पीट के रोए। इसको आपको कम से कम 2 से 3 बार बनाना पड़ेगा तभी ये समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। अब आपको सिर्फ इतना देखना है कि अल्टीमेटली आप कुछ भी करिए, लास्ट में जाकर आप मिल एक ही में जाएंगे। समझ में आ रही बात? जैसे कि एनाकार्डिएसी फैमिली है, आम की ऑर्डर है साइपेंडेल्स, पर पॉलीमोनियल्स और एल्स, एल्स लगा है प्लांट में, ऑर्डर में एल्स लगता है सफिक्स, ठीक है। एनिमल के लिए कोई ऑर्डर नहीं है, कोई सफिक्स नहीं है, बताया मैंने आपको। पॉलीमोनियल्स और साइपेंडेल्स, इनके लिए डाइकॉट शब्द का इस्तेमाल करते हैं। डाइकॉटिलिडन, डाइकॉटिलिडन होते हैं, इनके बीज को जब आप तोड़ते हैं ना तो दो भागों में टूट जाते हैं, क्लियर है। उसके बाद ट्रिटिकम, वीट, इसकी फैमिली है पोएसी, ऑर्डर है पोएल्स और ये है मोनोकॉट। पर मोनोकॉट और डाइकॉट है क्या, अल्टीमेट ये बीज है, तो ये किस डिवीजन, डिवीजन मतलब एनिमल के लिए अपन फाइलम शब्द का इस्तेमाल करते हैं। ये मिलते हैं भैया एंजियोस्पर्मे में, क्लियर है, एंजियोस्पर्मे में। और सारे angiosperms, gymnosperm, bryophyta, pteridophyta, thallophyta, ये सब का एक ही किंगडम है, which is the plant kingdom. तो सारे एंजियोस्पर्म जाके कहाँ मिल जाएंगे, प्लांट किंगडम में, जो बीज बनाते भी हैं, जो नहीं भी बनाते, जो प्रॉपरली प्लांट दिखते भी नहीं है। समझ में आ रही बात? तो आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि जैसे जैसे आपका ग्रुप बड़ा होता जाएगा सिमिलैरिटी, जैसे जैसे ग्रुप छोटा होता जाएगा सिमिलैरिटी, ये बात आपके दिमाग में घुस जानी चाहिए, क्लियर है। अब आपको मैं लास्ट में अपनी स्लाइड्स पढ़ा दूं और जो है जैसी आराम करूं, ठीक है। एक ही चीज़ को 15,525 बार रिपीट करने के बाद अब समझ में आना चाहिए। और अगर तुम्हें लगता है कि इसको पढ़ने के लिए कोई चमत्कार हो जाएगा और भगवान जो है विश्वामित्र उतर के आपको समझाएंगे, लो ऐसा हो जाएगा, पर ऐसा होगा कुछ नहीं। आपको ये बनाकर देखना पड़ेगा। मैं सिर्फ पढ़ा सकती हूँ, दिमाग के अंदर घुस के तांडव नहीं कर सकती हूँ, तो आपको पढ़ना खुद ही पड़ेगा, क्लियर है।
ओके, तो ये हुआ क्लास जिसके अंदर सारे रिलेटेड ऑर्डर्स रहते हैं। अब ये आपके देखो मैंने टर्म लिखा है, क्यूवियर ने दिया है, पर ये आएगा कभी नहीं। जो आना था वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, the biological species concept, ये आ सकता है और ये आएगा और ये कई बार आ चुका है। नाम कभी नहीं आते हैं, बहुत सारे कोचिंग के बुकलेट्स में लिखा रहता है इसने ये दिया उसने ये दिया, डाटा बढ़ाने के लिए आप बढ़ा सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, पर ये आएगा कभी नहीं। क्लियर है, समझ में आ गई बात। तो ये हुआ फाइलम। फाइलम के अंदर जितने भी रिलेटेड ऑर्डर्स होते हैं वो सब होते हैं, और जितने भी फाइलम्स होते हैं और डिविजन्स होते हैं ये मिलकर किंगडम बनाते हैं बच्चों। That's it. ठीक है, तो हाईएस्ट कैटेगरी पूरे टेक्सोनॉमिक हायरार्की में किंगडम होती है। समझ में आ गई बात। और किंगडम जो होते हैं ये अलग अलग कैटेगरीज के या अलग अलग कैरेक्टर्स के आधार पर क्लासीफाई किए जाते हैं। 5 किंगडम है हमारे पास। पहला है मोनेरा, इसके अंदर जितने भी यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट्स आते हैं वो होते हैं। फिर होता है प्रोटिस्टा, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स। फिर होते हैं आपके जो आपके फंजाई, फंजाई के अंदर यूकैरियोट्स आते हैं जो कि थैलॉइड बॉडी के होते हैं। फिर उसके बाद प्लांटे, प्लांटे के पास वो ऑर्गेनिज्म आते हैं जो eukaryote with the cell wall having cellulose cell wall. उसके बाद वो आते हैं जो एनिमेलिया है विदाउट सेल वॉल। क्लियर है? तो ये हो गए आपके 5 किंगडम। और ये जो मैंने आपको अभी तक जो है पूरी कहानी बताई है, एनसीईआरटी का पूरा टेबल है, आप चाहे तो देख सकते हैं। वीट का पूरा phylum, class, order, family, genus, species क्या है, ह्यूमंस का क्या है और हाउस फ्लाई का क्या है, ये पूरा आपके एनसीईआरटी से उठाया गया है। मैंने कोई इसमें कलाकारी नहीं की, आप चाहे तो देख सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गई बात। डिवीजन में देखो फाइटा, ठीक है, सब आपको पढ़ना नहीं है, आपके सिलेबस में नहीं है सब। क्लियर है, डन, क्लियर। तो ये आपको पढ़ना है 2 से 3 बार। अब मैं थोड़ा सा एनसीईआरटी पे आऊंगी, because anyhow you have to solve each and every line and point of your NCERT, otherwise NEET निकालना इम्पॉसिबल टाइप की चीज़ हो जाएगी। देखो ध्यान से, category is the overall part of the taxonomic arrangement. यही लाइन मैंने आपको बोली कि हर एक कैटेगरी एक टेक्सोनॉमी का अरेंजमेंट का पार्ट है। समझ में आई बात? यूं ही नहीं उठाया चलो आज हमारा मन है तो हम ऑर्डर में ही रख लेते हैं अपने ऑर्गेनिज्म को, नहीं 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 नहीं, पहले आपको किंगडम में ही रखना पड़ेगा। क्लियर है? इसे आप कहते हैं टेक्सोनॉमिक कैटेगरी और हमेशा इसे हायरार्की में ही चलना पड़ेगा, किंगडम टू स्पीशीज और स्पीशीज टू किंगडम। क्लियर है? Each category is a unit of classification, ये भी मेरी स्लाइड में लिखा हुआ है, मैंने कुछ जो है विरल चीज नहीं लिख के लाई हूँ, ठीक है। उसके बाद हर कैटेगरी का अपना एक नाम और अपनी एक रैंक होती है जिसे कहते हैं आप टेक्सॉन। नाम, रैंक और पोजीशन, इसे आप क्या कहते हैं? टेक्सॉन। लास्ट क्लास में भी ये पढ़ा था। सबसे बड़ी कैटेगरी किंगडम, सबसे छोटी category species. Clear? Taxonomic category and hierarchy can be illustrated by an example. ये इंसेक्ट है जो मैंने आपको बताया कि एक मिक्कू नाम का इंसेक्ट अगर आपको मिले तो आप उस मिक्कू को कैसे प्लेस करेंगे, ये मैंने आपको बताया। यही ये ग्रुप बताता है, ये वाला पैराग्राफ बताता है, आप पढ़ सकते हो, ठीक है।
अब देखो जो मैं लाइन आपको पढ़ाना चाहती हूँ वो कहाँ गई है, ओ ये मिली, ये। अब ये बच्चे जो है बड़े परेशान रहते हैं इस लाइन में, मैडम इसका मतलब क्या है। These taxonomic group and categories are the distinct biological entities, not merely morphological aggregate. आप ऐसा नहीं है कि ये kingdom, phylum, class, order, family ये ग्रुप है टेबल, चेयर, एसी और किसी लाइट का। No, these are the biological entities. इसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म आते हैं। हर किंगडम में एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। समझ में आई बात? हमने जो है रिमोट का एग्रीगेशन नहीं बना रखा है, ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। बस आपको इतना ही पढ़ना, बाकी मैं आपको सब कुछ पढ़ा चुकी हूँ, ईच एंड एवरी लाइन, आप चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। कुछ भी ये टेबल अभी आपको थोड़ी देर पहले हम समझा रहे थे, एक जो लास्ट में दो एग्जाम्पल बताया ना, चार चार बार बनाओ बेटा, कैसे नहीं बनेगा यार, कैसे नहीं बनेगा, सब बनेगा। Okay, so this is all about the taxonomic categories what we have learned in this class. ये मैंने आपको बताया टेक्सॉन क्या है, टेक्सोनॉमी क्या है, कैटेगरी क्या है, कैसे अरेंज होगा, क्या स्पीशीज, क्या किंगडम, क्या फाइलम, कैसे, क्या टेक्सोनॉमी कैसे बढ़ेगी आगे, ये सब मैंने आपको बता दिया है। I hope आपको ये समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपने सब कुछ ढूंढ लिया है तो लास्ट में आप नाम कैसे रखेंगे किसी ऑर्गेनिज्म का ऑन the nomenclature. तो next class we will deal about the nomenclature, उसके बाद taxonomical aids and the chapter will close. I hope you learn and enjoy the session मेरे प्यारे बच्चों। See you in the next amazing session. तब तक thank you so much and bye bye.